नमस्कार दोस्तों मैं अज दिखाऊंगा जावास्क्रिप्ट का टू स्टिंग मेथड जावास्क्रिप्ट का बहुत ही पाउफुल लेंग्वेज है यह अपको सिकना ही पड़ेगा ठीक है यह एफ्री फॉंटेंड या वेफ डेवलोबर को जावास्क्रिप्ट आना अगर इस चैनल में कोई नया है तो प्लिस सब्सक्रिप्ट आन क्लिक ऑन दा बेल आइकॉन देन इट युल गेट मोर वीडियो ठीक है चलिए देखते हैं मैं दिखा रहा हूं मेरा स्कीन पे चाहिए और देखिए कैसे काम होगा जावास्क्रिप्ट का मेथड मैंने बहुत सरे वीडियो मेंने अब लोग को दिखाया है अब लोट किया है अब लोग देख लीजिए सिख लीजिए मैं एजी तरिके से मैं पाट वे पाट अब लोग पो दिखा रहा हो एज हो बीखिए मैं जावाश्किप्ट एवरियमूं लिया Suppose Age Age करके मैं लिया देखिए मैं अब लोग को easy तरिके से गाईज दिखा रहा हूँ तकि अब लोग को खिक से समझ में आ जाए and industry में काम करिए बहुत अच्छा लाएगा हमको ठीक है देखिए JavaScript need to learn age dot to strength ठीक है यह दिया अब देखिए मैं lock दे रहा हूँ क्या दे रहा हूँ lock देखिए दिया sip किया यह देखिए क्या आ रहा है 30 क्या आ रहा है 30 रहा है 30 रहा है तो एक क्या है यह देखिए मैं माउस ओबर क्या देखिए string string आ रहा है गाईस यह क्या है string पहले यहां पर क्या था number था अब string तो एक क्या है ओभी अब लोग देख लीजिए lock करके मैं दे रहा हूँ यहां पर दिया age यह देखिए 30 and 30 ठीक है तो एक मैं माउस ओबर कर रहा हूँ देखिए एक क्या रहा है एक है number type और एक क्या है string type ठीक है जो एक number type है and एक string type है right तो एक ठीक है कि गलत है यह भी मैं अब आपको दिखा रहा हूँ देखिए मैं lock किया इसको मैं comment out करके दे रहा हूँ right तो मैं यहां पर दे रहा हूँ की age देखिए समझने के लिए कोशिस कीजिए मैं जो बोल्डर है ओ ध्यान से सुनिए और practice करिए ठीक है यहां पर three equal दिया है क्यों दिया है यह भी difference है ठीक है यहां पर दे रहा हूँ two equal right save किया save किया देखिए difference क्या है age triple equal to new age right तो अभी देखिए मैं console किया देखिए एक देरा है false एक देरा है true क्यों triple equal to मतलब triple equal to मतलब इसका जो type है value value and type वो दोनो चेक कर रहा है क्या चेक कर रहा है value and type value है same but type है अलाग यह string है यह number है इसलिए ओ दे रहा है false right इसलिए यह देरा है false but यह देरा है true क्यों क्योंकि a है h number a है string type and a pass value and type तो समझ गया है दोस्तो triple equal to and double equal to का meaning क्या है difference क्या है समझ गया तो ऐसे करके आपको check करना पड़ेगा ठीक है तो यह है to string का method मैंने और एक चीज़ मैं दिखा रहा हूँ देखिए variable suppose मैंने यहां पे result किया result करके यहां पे 10 plus 20 10 plus 20 किया right तो अभी मैं log करूंगा result result को मैंने log किया क्या आएगा 30 यह क्या है number है समझ गया number यहां पे आप सर्फ लिख दीजे two string two string लिख दिया यह क्या हो गया देखिए string है यह string से convert हो गया job dot two string कर दोगे तो यह convert हो जाएगा string में ठीक है तो number and string तो यह string में convert हो गया but value same है ठीक है तो समझ गया है तो two string का ठीक है यह single value के उपर मैंने दिखाया राइट अभी इसको मैं comment out करके दे रहा हूं मैंने json को मैंने एक json मैंने आपको दिखा रहा हूं अब देखिए सपोस variable exam marks variable exam marks करके दिया और उहां पर दे रहा हूं कि 20 30 10 40 50 70 ठीक है मैंने एक json create किया numbering json तो अभी इसको मैं lock करूंगा exam marks यह क्या mouse अबर करिए यह देखिए क्या दिखा रहा है number array क्या दिखा रहा है number array right क्या दिखा रहा है number array array जब दिखा रहा है number array जब दिखा रहा है तो इसका क्या होगा तो number array आ रहा है राइट गैस तो इसको अब lock करिए lock करके देखिए क्या दिखा रहा है शरी exam marks मैंने save नहीं किया देखिए क्या आ रहा है एक array आ रहा है number array राइट तो इसको मैं lock करके मैं exam marks को dot to string कर दिया ठीक है देखिए क्या होगा यहाँ पर number था array है ठीक है बाट यह क्या है एक string पर convert हो गिया है ठीक है यहाँ पर array नहीं है तो ऐसे करके आपको two string मैं convert करना पड़ेगा समझे है दोस्तों ठीक है यह है जावसकर two string method ठीक है ठीक है थेंक्यू गाइज फिर मुलाकाद होगा अगला वीडियो में ठीक्स पर वाचिंग यहाँ झाल आपको यहाँ जो यहाँ आपको रॉण भी यहाँ जो एक है